चीन में कोरोना के गहर की तस्वीरें दुनिया को डरा रही हैं देश में कोरोना के सिति की समिक्षा के लिए केंद्रिय स्वास्त मंत्री मनसुक मंडाविया ने बुद्भार को हाई लेवल मेटिंग बुलाई बैठक में नीतियायोक के सदश से डॉक्टर वी के पाल कुविड नाइटीन वरकिंग ग्रूप एन्टी एज़ई आई डॉक्टर एनके अरोडा आइसी एमार के डीजी डॉक्टर राजियू बहल समेद स्वास्त मंत्राले के वरिष्ट अधिकारी मौजूद रहे मंगलवार को केंद्र ने राजियों को कोविड के पॉजिटिव मामलों की जीनोम सीक्वेंसिंग के निर्देश दिये थे इससे ये पता चल सकेगा कि देश में कोरूना का नया वैरियन तो नहीं हाया भारत पर किसी तरह के खत्रे से हेल्थ एक्सपर्ट्स फिलहाल इंकार कर रहे हैं हाला कि एक्सपर्ट्स ने सभी को साधानी बरतने की नसीहत भी दी है इस बीच कोरूना के पॉजिटिव मामलों की जीनोम सीक्वेंसिंग फिर से शुरू हो गई है केंद्र सरकार के आदेश के बाद दिली सरकार के लोकनायक और I.L.B.S. अस्पताल में जीनोम सीक्वेंसिंग के लिए पॉजिटिव सेंपलों को जुटाया जा रहा है लोकनायक अस्पताल के निदेशक डॉक्टर सुरेश कुमार ने बताया कि पॉजिटिव सेंपलों की जीनोम सीक्वेंसिंग की दैनिक आधार पर जीनोम सीक्वेंसिंग की जाएगी इससे पता चलपाएगा कि कोरूना का कोई नया वैरियन तो नहीं पनप रहा गौर दलब है कि जापान, दक्षिर कोरिया, प्राजील, चीन और अमेरिका में कोरूना के नय मामले चिंता जनक तरीके से बढ़ रहे हैं पिछले कुछ दिनों से कोरूना आकड़ों पन नजल डाली जाए तो पिछले हपते संक्रमण के चलते भारत में पारा मौते दर्श की गए हैं पिछले तीन दिनों में एक भी मौत का मामला सामले नहीं आया है मार्श 2020 के बाद दैनेक पनत्यों के मामले में ये सबसे कम है कोरूना के मामलों की बात करें तो पिछले सबता कोरूना के एक हजार एक सो तीन नए मामले दर्श किये गए हैं सौास्त विशे शग्यों ने बताया कि चीन में फिलहाल बढ़े मामलों के लिए ओमिक्रोन बी एफ बॉइंट सेवन सब वैरियंट जिम्मेदार है वहां अगले तीन महिने में तीन कोरोना लहरें आने का खत्रा है इससे असी करून लोग संक्रमित हो सकते हैं और दस लाग से ज़्यादा मौतों की आशंकज़ताई जा रही है देश विदेश की ताजा खबर पाने के लिए हमारे चैनल वी न्यूस को सब्सक्राइब करें वह बेल आइकान दबाना न भूलें